जेनिथ हेल्थ केयर लिमिटेड नाम तो सुना होगा आप लोग, क्योंकि फार्मा सेक्टर का penny stocks के अंदर ये जो नाम है ये सुनने के लिए आज का दिन में मिलता है। ये स्टॉक को लेके आज कुछ हट के अलग बात करेंगे, शायद आप लोग लास्ट तक ये वीडियो को देखेंगे तो आप लोगों को कुछ वैल्यू मिल जाएगा। देखिए इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन क्या है, P value, quarterly result, डेब्ट फ्री, ये सब का डिटेल्स तो आपको कहीं ना कहीं मिल जाएगा। और इसको लेके मैं जो है पहले ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका था और वो वीडियो में मैं इसका टारगेट भी बताया था, इसका कौन सा प्राइस में बाय करके क्या प्राइस में इसको सेल करना था, क्या टारगेट था, सब कुछ बता दिया था और उसमें टारगेट भी अचीव हो गया था। वो वीडियो को आपको देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप ये वीडियो को देखने के बाद जो है वो वीडियो को आप देख सकते हो। तो ये तो हो गया जनरल सा बात, लेकिन आज जो ये वीडियो में हम जेनिथ हेल्थ केयर को लेके बात करने वाला है, ये कुछ हट के बात करेंगे, कुछ अलग बात करेंगे, शायद आपको ये चीज़ कहीं ना मिले। अभी वीडियो में जो मैं पॉइंट वाइज बात करने वाला हूँ, हर पॉइंट आप अच्छा से सुनना, आपको समझ में आ जाएगा। फर्स्ट पॉइंट के अंदर आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ कि क्या अभी इसमें जो है न्यू एंट्री लेना चाहिए एंड जो लोग हायर प्राइस में लिया है उनको सेल करना चाहिए अभी लॉस में या। And second point, second point में मैं बताऊंगा कि इसको होल्ड करना है तो इसको क्या टारगेट रहेगा। और थर्ड पॉइंट के अंदर मैं ये बताने वाला हूँ कि ये जो स्टॉक में अभी इतना लोअर सर्किट क्यों दे रहा है, इसका पीछे क्या रीज़न है। थर्ड पॉइंट बहुत ही इंटरेस्टिंग है, वीडियो को लास्ट तक देख लेना। शायद इतना कम टाइम के अंदर कोई आपको इतना क्लैरिटी के साथ इतना क्वेरीज नहीं बता पाएगा, तो ज़रूर वीडियो को पूरा देख लेना, कुछ काम आ जाएगा आपका। देखिए कंपनी का अच्छा पॉइंट्स ये है कि कंपनी का कोई भी उधारी नहीं है, रिजर्व्स कंटिन्यूअसली बढ़ रहा है एंड प्रोमोटर्स डीआईआई का जो होल्डिंग्स है वो भी कम नहीं कर रहे, वो भी कॉन्स्टेंटली फिक्स्ड है। थोड़ा दिक्कत वाली जो बात हमको लग रहा है वो है कंपनी का रिजल्ट में थोड़ा सा कम हुआ है पिछले क्वार्टर से, क्योंकि पिछले क्वार्टर का रिस्पेक्टिव में थोड़ा सा कम हुआ है और कंपनी का जो पी रेशियो है वो थोड़ा सा हाई में अभी चल रहा है अभी का शेयर प्राइस का हिसाब से, लेकिन कंपनी अच्छी है, काफ़ी अच्छा पोटेंशियल है फ्यूचर के लिए। तो देखिए पहला पॉइंट जो था हम लोग का क्या था कि अभी इसमें न्यू एंट्री लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। मैं आप लोगों को ये सलाह दूंगा कि अभी का टाइम में, अभी का टाइम में इसमें न्यू एंट्री मत लीजिए। इन्होंने जैसा लोअर सर्किट देते हुए जा रहा है, करेक्शन हो रहा है, तो इसको थोड़ा सा करेक्शन होने दीजिए, इसमें थोड़ा सा स्टेबिलिटी आने दीजिए, उसके बाद इसमें जो है आपको आप न्यू एंट्री ले सकते हो। तो अभी फ़िलहाल के लिए इसमें न्यू एंट्री मत लीजिए। और इसी के साथ जो इंटरकनेक्टेड एक क्वेरीज था कि जो लोग हायर प्राइस में इसको बाय करके रखा है उनको क्या अभी सेल करना चाहिए, लॉस बुक करना चाहिए।
दोस्तों ऐसा नहीं है, आप लोग लॉस इसमें बुक मत कीजिए क्योंकि अभी बहुत ही कम प्राइस में चल रहा है। आप लोग बहुत ज़्यादा हाई प्राइस में, क्योंकि ये जो है पंद्रह रुपये तक गया था, वो प्राइस में आपने लिया होगा तो अभी इसमें थोड़ा बहुत ही कम अमाउंट के अंदर इसमें जो है एक थोड़ा सा एवरेज कर लीजिए। बहुत ज़्यादा एवरेज करने के लिए मैं कभी भी मना करता हूँ penny stock के अंदर। पेनी हमारा जो मेनली मेन जो मोटो है penny stock में थोड़ा थोड़ा करके इन्वेस्ट करके ज़्यादा पैसा कमाना। तो अभी जो है इसमें थोड़ा सा मतलब बहुत ही कम अमाउंट से आप इसमें एवरेज कर सकते हो। उसके बाद जो है ये स्टॉक के अंदर जैसा कुछ चेंजेस आएगा उस टाइम में, जैसा इसका प्राइस थोड़ा बढ़ते हुए जाएगा उस टाइम में आपको जो है इसमें प्रॉफिट देखने के लिए मिल सकता है। तो अभी आते हैं हम लोग हमारा सेकंड पॉइंट में। सेकंड पॉइंट में ये था, बहुत ही वैल्यूएबल पॉइंट है कि इसका टारगेट क्या रहेगा। देखिए मैं आप लोगों को पहले ही बताया कि मैं एक 25 सितंबर 2020 को एक वीडियो बनाया था ZENITH HEALTHCARE LTD को लेके। उस टाइम में ये स्टॉक का जो प्राइस चल रहा था ऑलमोस्ट 3.85 रुपीज़ का प्राइस चल रहा था। उसी टाइम में मैं उसको बाय करने के लिए बोला था और साढ़े पाँच रुपया का टारगेट दिया था। सब कुछ अचीव हो गया था और उसमें बहुत ज़्यादा जो मेरा वीडियो देखा था, मेरा जो व्यूअर्स है उन्होंने अच्छा खासा प्रॉफिट बुक करके निकल भी गया था। और उसमें जो है हम लोग एक कमाल का एक स्ट्रैटेजी मतलब इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी भी शेयर किया था। उसमें वो स्ट्रेटेजी में जो लोग मतलब उसको बाय किया एंड सेल किया वो लोग अच्छा प्रॉफिट भी बुक किया। और आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो वो वीडियो को जाके ये वीडियो के बाद ज़रूर देखिएगा। तो इसी को देख के जो है हमारा चैनल का जो परफॉर्मेंस है आप लोगों को समझ में आ जाता है, क्योंकि 25 सितंबर में हम लोग जो है ये वीडियो अपलोड किया था, पिछले वीडियो अपलोड किया था और नवंबर के अंदर जो है टारगेट अचीव हो गया था। ऐसे ही बहुत सारा अच्छा अच्छा penny stock हम लोग देते हैं और उसमें जो है हमारा टारगेट अचीव हो जाता है। आप पिछले मेरा वीडियो भी देख सकते हो, टाटा स्टील बीएसएल का जो है हम लोग एक टारगेट दिया था, वो टारगेट एक महीने के अंदर अचीव हो गया। जो लोग देखा था वो लोग बहुत अच्छा प्रॉफिट बुक कर रहे हैं। चलिए अभी मेन पॉइंट पे आ जाता है। तो करेंट जो लेवल चल रहा है, करेंट लेवल का हिसाब से हम लोगों का जो टारगेट लगता है एट टू नाइन रुपीज़ तक टारगेट इसमें दिखने के लिए मिल सकता है। लेकिन मैं कभी भी आप लोगों को बोलता हूँ penny stock मतलब पेन है, इसमें जो है आपको बहुत ही ध्यान से इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। टोटल फंडामेंटल चीज़ें देख के ये स्टॉक का फंडामेंटल तो स्ट्रांग है, लेकिन अभी लोअर लोअर सर्किट चल रहा है। इसका भी रीज़न जो है मैं थर्ड पॉइंट में बताऊंगा, थर्ड पॉइंट जरूर सुन के जाइए। ये ध्यान रखिए कि अभी का जो करंट प्राइस चल रहा है ये करेक्शन हो रहा है, इसका जो टारगेट है eight to nine rupees short term में देखने के लिए मिल सकता है। देखिए दोस्तों अभी आता है हम लोग थर्ड पॉइंट में कि ये जो ZENITH HEALTHCARE LTD है इसमें लोअर सर्किट क्यों लग रहा है। ध्यान से सुनिएगा, अभी कोविड चल रहा है, फार्मा सेक्टर में बहुत, फार्मा सेक्टर बहुत ही ट्रेंडिंग है, गवर्नमेंट भी ये सेक्टर के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहा है। तो इस केस में प्रोमोटर्स का नज़र कभी भी ऐसा शेयर के ऊपर पड़ता है। तो हमने जो पुराना वीडियो बनाया था उस टाइम में प्रोमोटर्स का नज़र इसमें उस टाइम तक तो नहीं पड़ा था, लेकिन उसके बाद जो है प्रोमोटर्स के नज़र पड़ा इसमें और प्रोमोटर्स ने इसको जो है पंद्रह रुपये तक लेके गया।
मैं ये गारंटी देके नहीं बता सकता हूँ, लेकिन मेरे को जो लगता है कि प्रोमोटर्स का इसमें नज़र पड़ा और इसमें जो है प्रोमोटर्स उसका खेल दिखाया। जैसा प्रोमोटर्स ने उसको प्रॉफिट बुकिंग चालू किया और प्रॉफिट बुकिंग चालू करते हुए आप लोगों को पता है क्या होता है, इसमें कंटिन्यूअसली अभी लोअर सर्किट दिख रहा है। तो अभी जैसा मैं आप लोगों को जैसा गाइड किया, अभी इसमें न्यू एंट्री लेना नहीं है और इसमें जो लोग के पास है हायर प्राइस में वो लोग थोड़ा सा इसमें इन्वेस्टमेंट करके बहुत ही कम अमाउंट पाँच सौ हज़ार रुपये लगा के इसमें जो है आप लोग थोड़ा सा एवरेज कर सकते हो, ये मेरा राय है। और आप लोगों को लोअर सर्किट क्यों लग रहा है ये तो समझ में आ ही गया होगा। इसमें हो सकता है प्रोमोटर्स का गेम चल रहा है और उसमें प्रॉफिट बुकिंग ऑलरेडी चालू हुआ है। ज़रूर ये स्टॉक जो है फंडामेंटल स्ट्रांग है, ज़रूर बाद में ये जो स्टॉक है ये ऊपर जाएगा ही जाएगा, ऐसा मेरे को लगता है। आप लोगों को क्या लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो आज के लिए इतना ही है, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा। नहीं अच्छा लगा तो वीडियो को डिसलाइक कर देना, चैनल में नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, तभी आपको अच्छा अच्छा अपडेट मिलते रहेगा। सुस्थ रहिए, अच्छा रहिए, फैमिली का ध्यान रखिए और अपना ध्यान रखिए। Thanks.